समष्टि अर्थशास्त्र के एक नए लेक्चर के साथ आपका पुनः स्वागत है। आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, समझाने वाला हूं बहुत ही बारीकी से कि व्यापार शेष या व्यापार संतुलन किसे कहते हैं। दूसरा है भुगतान शेष या भुगतान संतुलन किसे कहते हैं और इन दोनों में क्या अंतर है। तो ये दोनों जो टॉपिक हैं, व्यापार शेष है और चाहे वो भुगतान शेष है, दोनों ही किसी देश के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से जुड़े हुए टॉपिक हैं। तो बात कर लेते हैं कि व्यापार शेष और भुगतान शेष कब आता है। ये तब आता है किसी देश की परिस्थितियों में कि जब किसी देश की इकोनॉमी या अर्थव्यवस्था खुली होती है। खुली का अर्थ है कि उस देश का दो या अधिक देशों के साथ व्यापार होता है, वस्तुओं का लेन देन होता है, आयात निर्यात होता है, तब जाके व्यापार शेष या भुगतान शेष का मुद्दा आएगा। लेकिन जिस देश की अर्थव्यवस्था कैसी है, बंद है, किसी देश के साथ उसका व्यापार नहीं होता, अर्थात निर्यात भी नहीं करता है और आयात भी नहीं करता है, तो तब उस देश के लिए व्यापार शेष और भुगतान शेष का कोई मतलब नहीं है। लेकिन वर्तमान में दुनिया की जितनी भी अर्थव्यवस्थाएं हैं, जैसे भारतीय अर्थव्यवस्था है, तो भारत तो डेढ़ सौ से भी अधिक देशों के साथ क्या करता है, आयात और निर्यात करने का काम करता है। अब आते हैं हम अपने टॉपिक पर, व्यापार शेष किसे कहते हैं। इसका दूसरा नाम है व्यापार संतुलन और इंग्लिश में इसे कहते हैं Balance of Trade और शॉर्ट हो जाएगा BOT। दूसरा है भुगतान शेष, इसी का दूसरा नाम है भुगतान संतुलन। तो जहां पर दो दो नाम आ रहे हैं तो दोनों का मीनिंग, अर्थ क्या है, एक ही है। नाम दो हैं और अर्थ क्या है, एक है। तो सबसे पहले आज हम डिस्कस करेंगे किसके बारे में, व्यापार शेष या व्यापार संतुलन के बारे में। पहले बता चुका हूं, इन दोनों अर्थात व्यापार शेष कहो और चाहे व्यापार संतुलन कहो, दोनों की परिभाषा एक ही आएगी। तो परिभाषा को बताने से पहले इसको सरल शब्दों में सूत्र के द्वारा समझिए कि सूत्र के द्वारा हम व्यापार शेष या व्यापार संतुलन को कैसे लिख सकते हैं आसान से आसान शब्दों में और कैसे समझ सकते हैं। तो क्या करना, देखो भाई, पदार्थ निर्यात ऋण पदार्थ आयात का अंतर बराबर होगा व्यापार संतुलन। इट मीन्स क्या हुआ कि पदार्थ निर्यात में से क्या करना है, पदार्थ आयात के मूल्य को घटाना है और उसके बाद जो राशि आएगी उसे कहेंगे व्यापार संतुलन। पहला तो ये फॉर्मूला है।
दूसरा वाला फॉर्मूला हमारे पास ये वाला है, निर्यात। कोष्टक में लिखा है केवल दृश्य मदें, अर्थात व्यापार शेष में केवल दृश्य मदें ही शामिल होती हैं। तो क्या करेंगे, निर्यात कोष्टक में डाल दीजिए, केवल दृश्य मदें, ऋण आयात केवल दृश्य मदें, अर्थात व्यापार शेष में केवल दृश्य मदें ही शामिल की जाती हैं, चाहे वह देश निर्यात करता है और चाहे वह आयात करता है। तो दृश्य निर्यात ऋण दृश्य आयात का जो अंतर होगा उसे क्या बोलेंगे, व्यापार शेष या व्यापार संतुलन कहेंगे। तो कितने दो सूत्र यहां पर हमने आपको बता दिए। तो पदार्थ क्या होता है, जो दिखाई देता है, जिसका आकार होता है, प्रकार होता है, जिसको हम छू सकते हैं, देख सकते हैं। तो पदार्थ में आता है वस्तुएं, जो देश क्या करता है, निर्यात करता है, दूसरे देशों को बेचने का काम करता है, और आयात में क्या करता है, खरीदने का काम करता है। तो क्या हो गया, पदार्थ निर्यात में से क्या करना है, पदार्थ ऋण का चिन्ह लगा माइनस का, उसको घटा दीजिए तो बराबर क्या हो जाएगा, व्यापार संतुलन। लो परिभाषा नहीं आती है तो इतने में ही क्या हो गया, ये व्यापार संतुलन बन जाएगा। दूसरा निर्यात ऋण आयात, लेकिन दोनों में लिखा है दृश्य मदें, पहले बता चुका हूं, यहाँ पदार्थ लिखा है तो उसका मीनिंग भी दृश्य मदें ही है। अब दृश्य मदों की कौन कौन सी है भाई, दृश्य मदों में जैसे हमने पदार्थ की बात की तो उसमें आती है भौतिक वस्तुएं। कौन सी वस्तुएं आती हैं, भौतिक वस्तुएं, जिनका क्या होता है, अपना विशेष आकार होता है, अपना रंग होता है। तो कौन कौन है ऐसी वस्तुएं, भौतिक वस्तुएं जिनका कि निर्यात और आयात होता है, जैसे अनाज, रेल के इंजन, गाड़ियां, कार, खनिज तेल, सोना, चांदी, हीरा, कपड़े एटसेट्रा ईटीसी लिखा हुआ है। ये जो है ये हैं हमारी दृश्य मदें, या इसी को हम पदार्थ बोल रहे हैं, इसी को हम क्या बोल रहे हैं, भौतिक वस्तुएं बोल रहे हैं। तो चांदी पर हम हाथ लगा सकते हैं, तोल सकते हैं, देख सकते हैं कैसे रंग कार है भाई। यदि कोई देश विदेशों को कार बेच रहा है, बीएमडब्ल्यू कार बेच रहा है, तो पता लग रहा है कौन सी कलर की है, क्या क्या क्वालिटी उसके अंदर है, उसके अंदर बैठ सकते हैं, बाहर निकल सकते हैं, चला सकते हैं ना। तो इसलिए कहने का मतलब है कि व्यापार शेष या व्यापार संतुलन में आयात और निर्यात जो होता है उसमें केवल दृश्य मदें ही शामिल की जाती है, जो दिखाई देती हैं, ठीक है, जिनको हम छू सकते हैं, देख सकते हैं, पकड़ सकते हैं, ठीक है। तो ये चीजें हमने यहाँ पर उदाहरण के लिए आपको बता दी। तो दो फॉर्मूले यदि आपने लिख दिए तो ये भी क्या दिखाते हैं, व्यापार शेष या व्यापार संतुलन को। अब बात आती है कि नहीं जी, हमें इससे आगे भी समझना है, ठीक है, आगे समझाते हैं और परिभाषा भी बता देते हैं, इसी से परिभाषा कैसे बन जाएगी। देखिए, निर्यात और आयात मूल्य के अंतर को व्यापार संतुलन या व्यापार शेष कहते हैं। निर्यात और आयात मूल्य के अंतर को व्यापार संतुलन या व्यापार शेष कहते हैं। तो कहने का मीनिंग क्या है कि जितने रुपए का आपने निर्यात किया, वस्तुएं बेचेंगे ना विदेशों को, तो उसके बदले क्या मिलेगा? पैसा मिलेगा। ओके जी, तो उस निर्यात से आपको कितना रुपया प्राप्त हुआ, एक तो ये हो गया निर्यात में। दूसरा, आपने विदेशों से अपने देश में कितनी वस्तुएं खरीदी, कुल मिलाकर कितने मूल्य की खरीदी, तो इन दोनों के अंतर को निकालना है। अर्थात निर्यात ऋण आयात, अर्थात निर्यात मूल्य को घटाना है किससे? आयात मूल्य से, और उसके बाद जो आंसर प्राप्त होगा उसे कहेंगे व्यापार शेष या व्यापार संतुलन। तो इतनी बात तो समझ में आ गई होगी, आ जानी चाहिए, क्योंकि बहुत ही सरल टॉपिक है। तो इतनी एक दो ये तो हमने आपको बता ही दिए, इसको भी लिख सकते हैं। परिभाषा यहाँ पे लिखा दी कि निर्यात और आयात मूल्य के अंतर को व्यापार संतुलन कहते हैं। ओके, और शॉर्ट में पहले से कह रहा हूं बीओटी Balance of Trade कहते हैं। अब यदि यहाँ, यहाँ तक समझ में आ गया है तो अच्छी बात है, ये नहीं, नहीं आया है तो आगे और बढ़ाते हैं, अभी और समझ में आ जाएगा, तो अभी और समझ में आ जाएगा। जैसे हम लिख लेते हैं यहाँ पर निर्यात और यहाँ पर लिख लेते हैं आयात, ठीक है। उदाहरण के लिए, पूरा उदाहरण जो है ना काल्पनिक है। ओके, तो एक्स लिखा है, पिछले वीडियो में जब हमने व्यापार पढ़ाया था तो उसमें बताया था कि जो एक्स है अक्षर सिंबल, ये एक्सपोर्ट के लिए होता है, निर्यात के लिए, और जो आई है ये किसके लिए होता है? इंपोर्ट के लिए होता है, अर्थात आयात के लिए। और एक्स किसके लिए यूज होता है? निर्यात के लिए। तो यहाँ पे निर्यात भी लिख दिया और आयात भी लिख लिया। अब देखिए भैया, जैसे हमने कहा निर्यात और आयात मूल्य के अंतर को व्यापार शेष या व्यापार संतुलन कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए तीन कंडीशन लिखी हुई है कि माना कोई देश पांच हजार रुपए की वस्तुएं बेचता है, ओके जी, पांच हजार रुपए उसको मिलते हैं वस्तुओं को बेचने पर, ठीक है, तो उसका निर्यात हो गया पांच हजार रुपये का, ठीक है। दूसरे पक्ष में उसने क्या किया, विदेशों से चार हजार रुपये की वस्तुएं खरीदी, ओके जी, चार हजार रुपये की वस्तु खरीदी और पांच हजार की बेची, तो इन दोनों को घटाना है, अर्थात निर्यात में से आयात मूल्य को घटाना है। तो पांच हजार में से चार हजार रुपये घटा दीजिए, कितना होगा? एक हजार।
तो ये क्या हो गया? व्यापार शेष, या इसी को कहते हैं व्यापार संतुलन। तो यदि क्या होता है, निर्यात की राशि ज्यादा रहती है, अर्थात निर्यात और इसका जो अंतर है इन दोनों को घटाने पर यदि लाभ होता है, तो यहाँ पर एक हजार का लाभ हो रहा है किसी देश को, तो ऐसी स्थिति में जो व्यापार शेष होगा उसको क्या बोलेंगे? अनुकूल व्यापार शेष, क्योंकि इससे देश को फायदा हो रहा है, क्योंकि निर्यात ज्यादा हो रहा है और आयात कम मूल्य का हो रहा है। तो ऐसे में उस देश का जो व्यापार शेष होगा वो कैसा होगा? उसके अनुकूल होगा, उसके पक्ष में होगा। ठीक जी। अगला है दूसरा, माना कोई देश सात हजार रुपए का निर्यात करता है, विदेशों को करता है, माना भारत ही करता है, ठीक है जी, और माइनस नौ हजार रुपए का आयात करता है। अब देखिए ये दूसरी कंडीशन है कि निर्यात सात हजार का हो रहा है और आयात हो रहा है नौ हजार का। तो यहाँ पर देखिए निर्यात की राशि कम है और आयात की क्या है, ज्यादा है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, क्योंकि नौ हजार और इधर सात हजार, तो इसमें से इसको घटाएंगे तो कितना होगा, दो हजार। तो माइनस लिखा दो हजार रुपए का भारत को घाटा होगा, क्योंकि आयात ज्यादा का हो रहा है और निर्यात कम का हो रहा है। तो ऐसी स्थिति में ये उदाहरण बन जाएगा जो ऋण दो हजार आ रहा है, प्रतिकूल व्यापार शेष या प्रतिकूल व्यापार संतुलन का। ठीक है, तीसरी बात आती है कि बारह हजार रुपए का भारत निर्यात करता है, उदाहरण के लिए कोई देश निर्यात करता है, उसमें भारत ही ले लेते, ले लेते हैं और बारह हजार रुपए का ही आयात करता है। ठीक है, जितने रुपए का उसने सामान बेचा और उतने ही रुपए का उसने खरीद दिया, तो बारह हजार में से बारह हजार गया तो बचा कुछ नहीं। ठीक है, दोनों बराबर हो गए। तो ऐसी स्थिति में जो व्यापार शेष होगा वो कैसा होगा, वो हो जाएगा संतुलित। कैसा हो जाएगा, संतुलित हो जाएगा। तो इस प्रकार से व्यापार शेष या भुगतान शेष में तीन स्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं। तो आपकी समझ में आया कि नहीं आया है? मैं समझता हूं कि आ गया होगा। तो ये बात तो क्लियर होगी। तो कहां से स्टार्ट करेंगे लिखना, लिखना यहां से शुरू करेंगे भाई। व्यापार शेष किसे कहते हैं, तो लिख लीजिए सूत्र के रूप में, पदार्थ निर्यात ऋण पदार्थ आयात बराबर व्यापार संतुलन। ये भी पहला। दूसरा, निर्यात केवल दृश्य मध्य ऋण आयात केवल दृश्य मध्य बराबर व्यापार शेष। ओके, कहीं पे और भी लिखा रहता भैया, निर्यात ऋण आयात बराबर व्यापार शेष या व्यापार संतुलन। ये तो फॉर्मूले के रूप में हो गया। परिभाषा यहाँ पर लिखी हुई है, उसके बाद इसको समझा भी दिया गया है। तो इस प्रकार से आप इसकी व्याख्या करते चले जाएंगे। ओके, अब ये तो हमने सरलता के लिए बताई आपको कि।
कि अनाज, रेल के इंजन, गाड़ियां, कार, खनिज तेल, ठीक है जी, खनिज पदार्थ, ये सब भौतिक वस्तुएं हैं या इनको पदार्थ कहते हैं। तो वहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं इतनी कि एक नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है, कॉलेज में बीए में आ गया, एमए में आ गया और आप वहाँ लिखने लगे बहुत सारी वस्तुओं के उदाहरण, तो आप ना लिखेंगे तब तो आ जाएगा निर्यात और आयात के मूल्य के अंतर को व्यापार शेष कहते हैं, दैट्स ऑल, इतना ही लिखेंगे। तो आई होप पहला वाला जो पॉइंट है व्यापार शेष या व्यापार संतुलन आपकी समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं हम दूसरे पॉइंट की ओर। दूसरा है भुगतान शेष, Balance of Payment. यहाँ पे लिखा हुआ है भुगतान शेष या भुगतान संतुलन, जिसको शॉर्ट में कहते हैं बीओपी। फुल नेम क्या है? Balance of Payment, ठीक है, पेमेंट करना भाई, भुगतान करना है। तो भुगतान शेष किसे कहते हैं? तो अब इसकी परिभाषा लिखनी है। परिभाषा कई तरीके की परिभाषाएं हैं, तो पहले जो मेरी लिखी है इसी को समझ लेते हैं। किसी देश का शेष विश्व के साथ एक निश्चित समय अवधि में संपूर्ण आर्थिक लेन देन का विस्तृत विवरण, रिकॉर्ड भी कहते हैं उसको, भुगतान शेष कहलाता है। ये परिभाषा है, इसको याद करना है। परिभाषा क्या कह रही है कि किसी देश का शेष विश्व के साथ एक निश्चित समय अवधि में आर्थिक लेन देन का विस्तृत विवरण भुगतान शेष या भुगतान संतुलन कहलाता है। मतलब भुगतान शेष और भुगतान संतुलन एक ही है, दोनों का मीनिंग परिभाषा क्या आएगी? एक ही आएगी। ऐसा नहीं कि भुगतान शेष की जगह आ गया भुगतान संतुलन और आपने पढ़ा शेष तो सब कुछ शेष ही शेष रह जाएगा। तो इसमें होता क्या है समझिए, क्योंकि जो एक देश है जैसे भारत है, तो भारत का एक वर्ष में, या फिर समय की बात की जा रही है, तो मान लीजिए कि एक वर्ष में भारत का विश्व के 150 देशों के साथ व्यापार हुआ, विश्व के 150 देशों के साथ व्यापार हुआ, ठीक है, जिसमें क्या हुआ, आयात भी हुआ, निर्यात भी हुआ। लेकिन इसमें बात की जा रही है व्यापार से, इसमें केवल दृश्य मदों की, वस्तुओं की बात की जा रही है, लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें दृश्य मदें भी आती हैं, अर्थात वस्तुएं भी आती हैं, अदृश्य मदें भी आती हैं जो दिखाई नहीं देती है, उन्हें कहते हैं सेवाएं, उनका भी आयात निर्यात होता है, तो उसका हिसाब किताब भी भुगतान संतुलन में आता है। और भी ट्रांसफर होते हैं, और भी क्या होते हैं, पूंजी का ट्रांसफर होता है आयात निर्यात के रूप में, उसकी राशि भी इसमें जोड़ दी जाती है। और तब पता लगता है कि एक देश का कुल मिलाकर विश्व के समस्त देशों के साथ एक वर्ष में कितना लेन देन हुआ, कितना लेन देन हुआ टोटल, ठीक है जी। तो कुल मिलाकर व्यापार शेष छोटा है और जबकि भुगतान शेष क्या है, बड़ा है। तो अन्य जगहों पर कुछ और भी परिभाषाएं लिखी हुई है कि किसी देश के निवासियों का शेष विश्व के देश के निवासियों के साथ एक वर्ष का विस्तृत विवरण भुगतान संतुलन कहलाता है, वो भी सही है। ठीक है, तो शेष विश्व का मीनिंग है कि एक देश अपना हो गया जैसे भारत, और शेष विश्व मतलब अन्य देश रह गए शेष, कि जो कि भारत के साथ व्यापार करते हैं या भारत उनके साथ व्यापार करता है। तो व्यापार शेष की तुलना में भुगतान संतुलन या भुगतान शेष बड़ी धारणा है। कैसी धारणा है? बड़ी धारणा है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार जितना किसी देश का विभिन्न देशों के साथ होता है, उसका कुल कितना लेन देन हुआ उसके बारे में बतलाने का ये काम करता है। तो इस डेफिनेशन को आप याद कर लेंगे। अब जैसे हमने कहा कि व्यापार शेष में केवल वस्तुएं आती हैं, दृश्य मदें आती हैं, पदार्थ आते हैं, भौतिक वस्तुएं आती हैं, लेकिन इसमें क्या क्या आता है? इसमें देखो भाई, इसमें दृश्य मदें भी शामिल हो जाती हैं, इसमें दृश्य मदें भी शामिल हो जाती हैं। अब दृश्य मदें जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, रेल के इंजन, कार, गाड़ियां जो भी है। अदृश्य मदें, अदृश्य मदों में आता है सेवाएं। जैसे हमारा देश के बहुत सारे लोग विदेशों में काम कर रहे हैं, सेवाएं दे रहे हैं, टीचर विश्व के कोने कोने में पढ़ा रहे हैं, डॉक्टर वहाँ काम कर रहे हैं, पैसा यहाँ भेज रहे हैं। ठीक है, हमारे देश की बड़ी बड़ी कंपनियाँ वहाँ सर्विस प्रोवाइड कर रही हैं, उधर की यहाँ कर रही है। ऐसा नहीं कि हम ही हम वहाँ जा रखे हैं हमारे देश के और उधर के यहाँ कोई नहीं आ रखा है। तो दृश्य मदों का भी आयात निर्यात होता है, वो भुगतान संतुलन में रहेगा। अदृश्य मदों का भी क्या रहेगा? भुगतान संतुलन में रहेगा। और एक होता पूंजी अंतरण, तो अदृश्य मदों में सेवाएं आती हैं और पूंजी अंतरण में, कि पूंजी अंतरण में क्या होता है भाई, कि पूंजी अंतरण हमारा विदेशों में हमारे देश के लोग काम कर रहे हैं, काम कर रहे हैं और उनके माता पिताजी घर बार यही है इंडिया में, तो पैसा यहाँ भेजने का काम कर रहे हैं। ठीक है, ये और भी चीज़ों से जो पैसा प्राप्त होता है वो सब पूंजी अंतरण में आ जाएगा। तो कुल मिलाकर भुगतान शेष में जो शामिल होने वाली मदें हैं, एक तो दृश्य मदें हैं, अदृश्य मदें हैं और पूंजी अंतरण शामिल है। तो जो भुगतान शेष है, ये भुगतान संतुलन है, इसको मैं आगे चलकर आपको बहुत ही डिटेल में बताने वाला हूं। यहाँ पर तो मैंने इसको संक्षेप में बताया आपको, आने वाले वीडियो में इसके टॉपिक को और भी ज़्यादा कवर किया जाएगा, क्योंकि इसके बारे में इतना होने से ही काम नहीं चलता है कि इसमें कौन-कौन सी बातें हैं, कौन-कौन सी मदें हैं, कौन-कौन सी वस्तुएं हैं, कौन-कौन सी सेवाएं हैं, आइटम्स हैं कि जिनका की भुगतान संतुलन में गिनती की जाती है, जिनका आयात निर्यात होता है, कौन सी दृश्य हैं, कौन सी अदृश्य हैं, पूंजी अंतरण क्या है, भुगतान से इसका चालू खाता क्या है, पूंजी खाता क्या है, ये सारी बातें हम अगले आने वाले वीडियो में आपको बताएंगे।
अब बात कर लेते हैं कि बीओटी और Bop में अंतर, अर्थात Balance of Trade, व्यापार शेष और व्यापार संतुलन में अंतर। दोनों में अंतर है भाई, कोई बहुत ज़्यादा बड़ा अंतर नहीं है, ठीक है, बहुत सारी बातें नहीं है, छोटे छोटे अंतर हैं। देखिए पहला अंतर क्या है, अंतर कोई भी हो सकता है कि व्यापार शेष में केवल दृश्य मदें आती हैं, जो हमने बताया कि व्यापार शेष या व्यापार संतुलन में केवल दृश्य मदों का जो आयात निर्यात होता है वही आती हैं, जबकि इसका उल्टा क्या होता है, जबकि भुगतान शेष में दृश्य अदृश्य मदें व अन्य सभी पूंजी अंतरण आते हैं। अर्थात दुनिया के साथ जितने भी प्रकार के सौदे, ठीक है, किसी देश के द्वारा किए जाते हैं, वो सब के सब किस में आते हैं, भुगतान संतुलन में या भुगतान शेष में आते हैं। तो पहला अंतर तो ये है। दूसरा है कि व्यापार शेष भुगतान शेष का ही भाग है। जो व्यापार शेष है वो कोई अलग से टॉपिक नहीं है, बल्कि वह भुगतान शेष का ही अंग है। क्योंकि हमने कहा कि भुगतान संतुलन में क्या हो रहा है कि दृश्य मदें और फिर अदृश्य मदें भी आ जा रही है। तो जो व्यापार शेष है या व्यापार संतुलन है वह भुगतान शेष या भुगतान संतुलन का ही भाग है, जबकि उल्टा क्या होगा, भुगतान शेष या भुगतान संतुलन अपने आप में एक संपूर्ण इकाई है। अर्थात ये अपने आप में एक संपूर्ण इकाई है, ये किसी का अंग नहीं है, जैसे पहले वाला है। दूसरा तीसरा है कि व्यापार शेष एक संकुचित धारणा है। संकुचित धारणा का मीनिंग है कि इससे केवल किसी देश का विश्व के देशों के साथ केवल वस्तुओं के आयात निर्यात के मूल्यों का ही अंतर का पता चल रहा है कि कितनी वस्तुओं का निर्यात हो रहा है और कितनी वस्तुओं का आयात हो रहा है। तो निर्यात और आयात में जो वस्तुएं हैं वही शामिल की जा रही हैं, लेकिन इसमें सेवाएं शामिल नहीं की जा रही है, जो कि विदेशी व्यापार में पूंजी का एक बहुत बड़े हिस्से को लेता है, इसलिए ये संकुचित धारणा है। तो व्यापक धारणा कौन है भाई? जबकि Bop Balance of Payment, भुगतान संतुलन एक व्यापक धारणा है, अर्थात इसमें समस्त प्रकार के जो सौदे होते हैं आर्थिक लेन देन के, विश्व व्यापार के, वो सारे के सारे भुगतान से इसमें शामिल किए जाते हैं, जिससे किसी देश के विदेशों के साथ होने वाले व्यापार का पता चलता है। अगला है फोर्थ नंबर का कि व्यापार शेष अनुकूल या प्रतिकूल हो सकता है। देखो व्यापार शेष कैसा हो सकता है, अनुकूल या प्रतिकूल। अनुकूल कब होगा? जब निर्यात ज्यादा होंगे और आयात कम होंगे तो तब होगा अनुकूल, ठीक है जी। और प्रतिकूल भी हो सकता है। प्रतिकूल कब होगा कि जब निर्यात होंगे कम और आयात होंगे ज्यादा, तो क्या होगा? प्रतिकूल होगा। अनुकूल में लाभ होगा और प्रतिकूल में क्या होगा? किसी देश को घाटा होगा। ओके, जबकि इसका उल्टा क्या है, Bop लिखा मेरा, Balance of Payment, हिंदी में है भुगतान संतुलन या भुगतान शेष।
में क्या होता है, जबकि बीओपी में क्या होता है, रिकॉर्ड की दृष्टि से सदा संतुलित, अर्थात बीओपी में जितनी मदें अर्थात आयात निर्यात जितनी भी चीजें शामिल हैं, दृश्य अदृश्य, ठीक है जी, पूंजी अंतरण, ओके, यदि इनमें बैलेंस नहीं है तो खाते को उधार लेकर बराबर बना दिया जाता था। दोनों पक्षों में अंत में यदि जोड़ कर आता है, एक पक्ष में लेनदारी में यदि हजार है तो देनदारी में भी हजार रुपये ही लिखा जाएगा, तब जाके दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे। ये भी आने वाले समय में या आने वाले वीडियो में आपको इसके बारे में और भी विस्तृत रूप से बताया जाएगा। तो ये मुख्य अंतर है किसमें, ये है व्यापार शेष और ये है भुगतान शेष, इन दोनों में अंतर। यहां तक तो बात क्लियर हो गई है। तो एक बार पुनः दोहरा देते हैं कि आपको पूछा जाता है कि व्यापार शेष किसे कहते हैं, तो आप व्यापार शेष को लिखेंगे। कैसे लिखेंगे कि व्यापार शेष को लिखने के लिए आप सूत्र का इस्तेमाल कर सकते हैं, पदार्थ निर्यात ऋण पदार्थ आयात बराबर व्यापार संतुलन। एक दूसरा भी लिख सकते हैं कि निर्यात केवल दृश्य मदे ऋण आयात केवल दृश्य मदे बराबर व्यापार शेष। यहाँ पर निर्यात में क्या रखा है, जैसे हमने यहाँ पर रखा पाँच हजार रुपये मिला, आयात कितना हुआ चार हजार रुपया, दोनों को घटाया, अर्थात घटाना है भाई दोनों में, ऋण में जहां लगा तो घटाना है, इतना आपने लिख दिया। अब दृश्य मदों के यदि आप उदाहरण देना चाहते हैं, ठीक है, पूछा यदि छोटा क्वेश्चन है तब, तब तो नहीं देना है, बड़ा है तो दे दीजिए कि भाई भौतिक वस्तुएं इसमें आती हैं, जैसे ये भौतिक वस्तु मैंने लिखी है, ये लिख दीजिए। उसके बाद एक डेफिनेशन लिख दीजिए लंबे क्वेश्चन के, निर्यात और आयात मूल्य के अंतर को व्यापार संतुलन या व्यापार शेष कहते हैं। ओके, यहाँ तक लिखना है। और बाकी उदाहरण के इतने उदाहरण लिखने की जरूरत नहीं है, ये तो हम आपको बता रहे हैं कि आप इस टॉपिक में क्या कर रहे हैं, विशेषज्ञता हासिल कर रहे हैं, स्पेशलिस्ट बन रहे हैं आप इस समय, इसलिए आपको इतने तरीकों से बताया जा रहा है। ओके, यहाँ तक तो बात हो गई किसकी, व्यापार शेष या व्यापार संतुलन। अब उसके बाद आता है भुगतान शेष या भुगतान संतुलन के बारे में, तो उसकी ये वाली डेफिनेशन लिखी जाएगी पूरी, ठीक है जी। उसके बाद आपको मदें ये ये लिखनी है, तो ये वाली जो मदें हैं ये आपको अर्थात भुगतान संतुलन के बारे में अलग से अगले वीडियो में आपको डिटेल में बताया जाएगा। ओके, तो इतना आता है ओके जी कि व्यापार शेष किसे कहते हैं, भुगतान शेष किसे कहते हैं, तो दोनों के डेफिनेशन लिख दीजिए, ठीक है जी। और पूछा जाता है कि आगे अंतर क्या है इसमें, तो अंतर यहाँ पे हमने आपको बता दिया है। तो इस प्रकार से जो ये टॉपिक हमारा व्यापार शेष किसे कहते हैं या व्यापार शेष क्या होता है या व्यापार संतुलन क्या होता है, भुगतान संतुलन क्या होता है, भुगतान शेष किसे कहते हैं, तो ये सारी चीज़ें आई होप कि आपकी समझ में आ गई होंगी। नहीं आई हैं तो पीछे जाके फिर आप वीडियो को देखिए, समझने की कोशिश कीजिए, फिर लिखिए, ठीक है। फिर एक दिन ऐसा आएगा, बहुत जल्दी आ जाएगा, एक ही बार वीडियो देखने से सारी बातें क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी।